Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फोर है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं देन पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि रारा जानबूझ करके सूजन को ले जाती है नाजिया के रेस्टोरेंट में, जहाँ पे नाजिया और बैंक सूजन की इस हरकत से परेशान हो गए थे और इस समय रारा और नाजिया के बीच में बहस चल रही थी, जिससे सूजन और बैंक दोनों ही परेशान हो जाते हैं। तो वहीं सूजन के ऊपर दूसरी मुसीबत इंतजार कर रही थी, क्योंकि हुआयोंग को पता चल गया था कि उसे नकली स्क्रिप्ट दे करके उल्लू बनाया गया है। इसके बाद ये शेरनी दहाड़ते हुए सूजन को कॉल करती है। सूजन वॉशरूम गई हुई थी, तभी रारा आग में और घी डालने के लिए हुआयोंग को यहाँ का एड्रेस बता देती है और फिर कुछ ही देर में शेरनी वहाँ पे पहुँच जाती है। हुआयोंग को देख करके सूजन और बैंग दोनों ही घबरा जाते हैं। पहले तो कम थी क्या जो ये तीसरी भी यहाँ पे आ गई। और शेरनी आते ही बैंग से पूछती है, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे फेक स्क्रिप्ट देने की? बैंग हंस के बात बदलने की कोशिश करता है, पर अब तो रारा और नाजिया को भी हुआयोंग ने बता दिया था। आज शेरनी काफी गुस्से में थी, इसीलिए वो बैंक के बाल पकड़ लेती है उसे टकला करने के लिए। और सूजन वो तो पतली गली से निकलने की कोशिश कर रही थी कि बैंक उसके बाल पकड़ के उसे रोक लेता है। और सूजन इनसे कहती है कि मेरी गलती नहीं है, सारी गलती इसी की है, इसे छोड़ना मत। लेकिन शेरनी कहती है मुझे सब पता है कि गलती किसकी है। और फिर तो वो सूजन के बाल भी पकड़ लेती है। तो वहीं नाजिया अपने रेस्टोरेंट को बचाने के चक्कर में हुआयोंग के बाल पकड़ लेती है। रारा कहती है मैं पीछे क्यों रहूं, मेरे ऊपर के बाल खिंच रहे हैं, तो वो भी चली जाती है इन लोगों के झगड़े के बीच में। और फिर तो रेस ही लग जाती है कि कौन करेगा पहले किसको टकला। खैर इस घमासान युद्ध के बाद सूजन और बैंक को मेडिकल शॉप से निकलते हुए दिखाया जाता है टूटी फूटी हालत में, जहाँ बैंक बोल रहा था मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। तो सूजन कहती है कि ये धरती फट नहीं सकती जो मुझे अपने अंदर संभाले। बैंक कहता है मन कर रहा है कि दोबारा से मिलिट्री में एनलिस्ट हो जाऊँ। सूजन कहती है तो चलो भाग चलते हैं। बैंक कहता है तुम भी जाना चाहती हो क्या मिलिट्री में? सूजन वहाँ से ही निकल जाती है। और फिर ये दोनों कहीं और नहीं, इन तीनों एक्स गर्लफ्रेंड के पास ही आए थे इन्हें दवाइयाँ देने के लिए। और ये तीनों अभी भी स्क्रिप्ट को लेकर के ताने दे रही थी इन दोनों को कि तभी हुआयोंग बोलती है किम सूजन और बैंग, मैं तुम दोनों को अभी के अभी फायर करती हूँ। अच्छा सिंपल भाषा में बोलूँ तो अब मैं तुम लोगों को कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं देने वाली हूँ। अब सूजन और बैंग अपनी फ्रस्ट्रेशन उतारने के लिए नदी किनारे पहुंच गए थे और सूजन चिल्ला चिल्ला के कह रही थी ये हमें फायर कर रही है, आखिर ये खुद को समझती क्या है। सूजन काफी चिल्ला चिल्ला के अपना मन भरती है और फिर बैंक के बाजू में जाकर के बैठ गई थी। वो बोलती है ज़रूर पिछले जन्म में बहुत बड़ा पाप किया होगा, तभी तो इस जन्म में इन तीनों से मुलाकात हुई है। अब सूजन खड़ी हो जाती है तो बैंक उससे कहता है अब क्या करना है, मैं तुम्हें घर छोड़ दूं क्या? तो अब सूजन उसे कुछ बिना बोले वहां से निकल जाती है। दोनों अलग अलग रास्ते पे ही चल देते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ शेरनी बाकी दोनों से कह रही थी मुझे तो लगा था मैंने उस सूजन को मना किया कि मैं इन्वेस्टमेंट नहीं दूंगी तो वो घुटनों के बल जाकर के मुझसे इन्वेस्टमेंट की भीख मांगेगी। रारा कहती है वो सब छोड़ो, मुझे तो लग रहा है कहीं वो दोनों डेट तो नहीं कर रहे हैं। तब नाजिया पूछती है क्यों, क्या तुम्हें अभी भी बैंक के अंदर इंटरेस्ट है? नाजिया कहती है ऐसा तो नहीं है, पर मैं चाहती हूँ कि जब तक मुझे कोई बॉयफ्रेंड नहीं मिलता ओपा को भी कोई गर्लफ्रेंड ना मिले। तो वहीं शेरनी तो अलग ही मोटिव से थी, वो तो बैंक को बर्बाद ही करना चाहती थी ताकि उसके बारे में सच उसके फियांसे को कभी पता ही ना चले। अब अगले दिन सूजन डिसाइड करती है कि वो हायोंग से जाकर के उसके ऑफिस में मिलेगी, पर उससे पहले तो वो मिलने के लिए चली जाती है बैंक से, जहाँ पे बैंक कुछ ज़्यादा ही बिजी था। उसे काम करते देख सूजन कहती है कि हम बाद में कभी चलेंगे, पर बैंक कहता है कि रुको थोड़ी देर में मेरा काम कंप्लीट होने वाला है। पर सूजन उतनी देर के लिए वहीं पास में लगे अपने एक सीनियर के शूटिंग सेट पे चली जाती है, जहाँ पे अचानक से बारिश आने लगी थी। तो सूजन बिना सोचे समझे हेल्प कराने लगती है उनका सामान शिफ्ट करने के लिए। ये सब कुछ करते टाइम सूजन कुछ ज़्यादा ही प्रोफेशनल लग रही थी। उसने ये भी नहीं सोचा था कि ये काम उसका है या फिर नहीं है, पर इससे सूजन पूरे तरीके से भीग गई थी। वो वहाँ से जाने लगती है कि तभी बैंक वहाँ पे पहुँच जाता है छाता लेकर के, और सूजन से कहता है मुझे पता था तुम यहीं पे होगी। वो उसे एक टी शर्ट देता है और कहता है इसे चेंज कर लो, हमें हुआयोंग के ऑफिस भी जाना है। अब सूजन ने चेंज कर लिया था और वो बोलती है बैंक से क्या यही टी शर्ट बची थी तुम्हारे पास, क्योंकि उसके ऊपर गर्ल्स ग्रुप की पिक्चर बनी हुई थी जिसे पहन करके वो एक टीनेजर लग रही थी, और बैंक के कपड़े भी ऐसे नहीं थे कि वो बिजनेस मीटिंग में पहन के जा सके। बैंक कहता है ये भी मिल गई, शुक्र मनाओ, जिनबे की अलमारी से चुरा करके लेके आया हूँ। सूजन कहती है मैं इस हुलिये में वापस जा रही हूँ, लेकिन बैंक उसे ले ही जाता है ऑफिस के अंदर। उसके बाद जब ये लोग मालूम करते हैं कि हुआयोंग कहाँ पे है तो इन्हें पता चलता है कि वो भी किसी मीटिंग से बाहर गई हुई है, तो इन्हें वेट करना होगा। तभी वहाँ पे एक और लड़की की एंट्री होती है जो कि कहता है कि मुझे डायरेक्टर योंग जैसे मिलना है। सूजन तो बस उसे हैरानी से देखे ही जा रही थी। तभी बैंक उसे कहता है अपनी आंखें नीचे करो, क्या उसे घूरे जा रही हो? लेकिन फिर भी सूजन दोबारा से उस लड़के को घूरे जा रही थी जैसे शायद उसे पहचानती हो। खैर आगे किम सूजन और बैंक इंतजार में बैठ जाते हैं कि अभी हुआयोंग आएगी। बात करते करते सूजन को रियलाइज होता है कि शायद बैंक को डर लग रहा है। वो बैंक से कहती है क्या तुम घबरा रहे हो? तब बैंक कहता है भला मैं क्यों घबराऊंगा, तुम हो तो सही मेरे साथ। उसके बाद बात बदल के कहता है अगर सिर कटेंगे तो दोनों के साथ में कटेंगे। इस बात पे सूजन कहती है ठीक है फिर मैं अभी तुम्हारा सिर काट देती हूँ। फिर इन दोनों के बीच में यहीं पे भागा दौड़ी स्टार्ट हो जाती है। दोनों कुछ अलग ही मुद्रा में खड़े हुए थे कि तभी गेट खोल करके डायरेक्टर योंग जे रूम के अंदर एंट्री ले लेता है और उसके बाद सूजन शर्मिंदा होकर के खड़ी हो गई थी। खैर तभी ये डायरेक्टर योंग जे इन लोगों से बोलता है कि टीम लीडर हुआयोंग अभी यहाँ पे नहीं है, वो किसी मीटिंग से बाहर गई हैं, आपको डायरेक्टली मेरे पास आना चाहिए था, चलिए डिनर पे चलते हैं और वहीं पे बात करेंगे। तभी बैंक मना भी कर रहा था कि मेरे को इंट्रोड्यूस मत कराओ, लेकिन सुजन ना चाहते हुए भी ऐसा कर देती है और बैंक खुद को राइटर बैंक की तरह इंट्रोड्यूस कराता है। तो अब ये लोग डिनर पे आ गई थी और योंगजे कहता है मुझे आपको किसी से इंट्रोड्यूस कराना है, और तभी वही लड़का वहाँ पे आ जाता है। योंगजे कहता है मिस किम सुजन अगर आप पहचाने कि ये कौन है तो ज़्यादा अच्छा होगा। तभी सुजन कहती है ये फेमस डायरेक्टर जोजियोन तो नहीं है। तभी वो लड़का मुस्कुराते हुए कहता है कि पहचाना गया। सुजन तो कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड होने लगी थी डायरेक्टर जो से मिल करके। एक्चुअली वो जोजियोन की बहुत बड़ी फैन है, पर बैंक को उसके आने से बिल्कुल भी खुशी नहीं हुई थी। सुजन जब जोजियोन से कहती है कि मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, तब जोजियोन रिप्लाई करता है एक्चुअली मुझसे जो कोई भी मिलता है वो यही कहता है।
अब तो कुत्ते और गाय भी कहने लगे हैं कि वो मेरे बहुत बड़े फ़ैन हैं। फिर हंसते कहता है, इसमें कौन सा बड़ी बात है? लेकिन इस जवाब से सूजन की बेइज्जती हुई थी और बैंक को ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। फिर तभी योंगजे बात बदल करके जोजियोन से बोलता है कि तुम अब आई गए हो तो हमारी मूवी को तुम ही डायरेक्ट करोगे। सूजन ये जानकर के सरप्राइज होती है, पर जोजियोन बोलता है, मैं यहाँ कोई मूवी डायरेक्ट करने के लिए नहीं आया हूँ, तेरी शादी की बात सुन करके आया हूँ। सूजन हैरान होकर के बोलती है, क्या आप शादी करने वाले हैं? कॉन्ग्रेचुलेशंस। तब जोजियन बोलता है, मैं इसे कॉन्ग्रेचुलेशंस कहने नहीं आया हूँ, बल्कि इसे इतनी बड़ी गलती करने से रोकने के लिए आया हूँ। खैर तभी योंगजे की फियांसे भी वहाँ पे पहुँच जाती है और जब सूजन देखती है कि वो फियांसे कोई और नहीं हुआयोंग है तो वो उसे देख के सरप्राइज होती है और इधर हुआयोंग भी सूजन और बैंक को जब वहाँ बैठा देखती है तो उसकी हवाइयाँ ही उड़ जाती हैं। और ये चीज़ जो जियोन नोटिस कर रहा था कि आखिर मांजरा तो कुछ गड़बड़ है। इधर हुआयोंग तो डर के मारे वॉशरूम ही चली जाती है और सूजन उसके पीछे जाकर के कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलती है। हुआयोंग कहती है कि आखिर ये सब कुछ चल क्या रहा है। सूजन कहती है अब मैं क्या बताऊँ, डायरेक्टर योंगजे को लगता है आपने कुछ बताया नहीं कि आपने हमें फायर कर दिया है, वो तो हमें इन्वेस्टमेंट देना चाहते हैं। हुआयोंग कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तभी सूजन कहती है ठीक है फिर मैं उन्हें जाकर के बता देती हूँ कि आप हमें निकालना क्यों चाहती हैं। हुआयोंग कहती है तुम मुझे धमकी दे रही हो। सूजन कहती है धमकी थोड़ी ना है, मैं तो तुम्हारे साथ डील कर रही हूँ, मुझे मूवी बनानी है और तुम्हें शांति से अपनी शादी करनी है बिना अपने एक्स बॉयफ्रेंड का सच पता चले। तो अब डिसीजन तुम्हारा है, मुझसे हाथ मिलाओगी या फिर नहीं। तो इस बार हुआयोंग डरते डरते सूजन से हाथ मिला ही लेती है। तो अब जब ये दोनों टेबल पे वापस पहुंचती हैं तभी इन दोनों को देख करके जोजियोन को फिर से कुछ गड़बड़ लगने लगती है और ये दोनों तो एक दूसरे की जैसे बहनें ही बन गई हूँ ऐसा बिहेव कर रही थी। जो चीज़ तो बैंक से भी हजम नहीं हो रही थी कि आखिर चल क्या रहा है। खैर यहाँ से लौटते वक्त सूजन बैंक को सब बता देती है कि उसने कैसे शेरनी के साथ डील फाइनल कर ली है। तभी योंगजे अपनी गाड़ी रोक करके सूजन को लिफ्ट ऑफर करता है कि वो और बैंक भी उन दोनों के साथ आ सकते हैं, पर ये शेरनी सूजन को इशारे कर रही थी कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और सूजन लिफ्ट के लिए मना कर देती है। योंगजे और हुआयोंग के जाने के बाद सूजन कहती है कि ये सच में कितना परफेक्ट है और कितना अमीर भी है। तभी बैंग वो जेलस होते हुए बोलता है कि आखिर ऐसा है ही क्या उसमें। तभी सूजन बोलती है हर तरीके से तो परफेक्ट है और बहुत अमीर भी, मुझे तो हुआयोंग से जेलसी हो रही है। तभी बैंग जेलसी में बोलता है परेशान क्यों हो रही हो, उसके बाजू में बैठा वो उसका डायरेक्टर दोस्त जोजियोन जिसकी तुम बहुत बड़ी फैन भी हो और जिसे बस तुम घूरे ही जा रही थी, क्यों नहीं उसे अपना बॉयफ्रेंड बना लेती हो। सुजन को मजा आ रहा था कि बैंक को जेलसी हो रही है तो वो उसे और चिढ़ाती हुई वहां से भाग जाती है और वो उसके पीछे। अगले दिन ये शेरनी घबराए हुए सूजन के ऑफिस पहुंचती है उससे पूछने के लिए क्या तुम्हें पता है उस जोजियोन की पर्सनैलिटी कैसी है। सूजन कहती है पता है, वो बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा रिच हैं, बहुत ज़्यादा हैंडसम हैं। हुआयोंग कहती है मैंने ये नहीं पूछा, मुझे ये बताओ क्या वो मेरे काम में टांग अड़ा सकता है। तब सूजन कहती है जितना मैं जानती हूँ वो एक अच्छे इंसान है तो वो किसी के काम में टांग नहीं अड़ाएंगे। सूजन ने कुछ भी बिना सोचे समझे जो जियोन की गारंटी ले ली थी। खैर अब आगे सूजन और सॉन्ग मिल करके पूरा का पूरा ऑफिस चकाचक साफ करने में ही लगे हुए थे, क्योंकि उन दोनों का ही फेवरेट डायरेक्टर जो जियोन जो वहाँ पे आने वाला था। और बैंक को ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही थी। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था कि आखिर इन दोनों को हुआ क्या है। वो बोलता है सूजन से, जब मैं तुम्हारे ऑफिस में आया था तब तो तुमने कोई भी सफाई नहीं की थी, अब ये सब कुछ चल क्या रहा है। तब सूजन से कहती है मेरी एक हेल्प कर दो, अपना मुंह बंद रखना जोजियोन के सामने।
होयोंग के बारे में कुछ भी उसे पता नहीं चलना चाहिए। बैंक जो पहले से ही जेलस था वो कहता है भला मैं उसके सामने मुंह बंद क्यों रखूंगा, मैं तो चिल्ला चिल्ला करके उसे बताऊंगा। तुमने देखा था उसका एटीट्यूड क्या था जब तुमने उससे कहा कि तुम उसकी फैन हो। वो कहता है हर कुत्ता और गाय उसकी फैन है, वो एक नंबर का जर्क है और तुम उसकी तारीफ कर रही हो मेरे सामने। कि तभी सॉन्ग कहती है इधर भी देख लीजिए डायरेक्टर जो जियोन आ चुके हैं। अब सूजन और सॉन्ग मामला संभालने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन बैंग वो इसके आने से बिल्कुल भी खुश नहीं था। जो जियोन भी यहाँ आते ही अपने नखरे दिखाने लगता है, वो ऑफिस की बुराइयां करने लगता है। तभी सूजन उससे पूछती है क्या आपने स्क्रिप्ट पढ़ी, आपको स्क्रिप्ट कैसी लगी? तभी वो बोलता है मुझे स्क्रिप्ट बहुत ही ज़्यादा बेकार लगी, अब तक की सबसे बेकार। उसकी ये सारी बातें बैंक को और भी ज़्यादा इरिटेट कर रही थी। खैर तभी जोजियोन की नज़र एक अवार्ड के ऊपर पड़ती है जो कि सूजन को मिला था। वो उस अवार्ड को जाके देखता है तो सॉन्ग कहने लगती है कि ये हमारी पीडी किम सूजन को मिला है। यहाँ पे सॉन्ग उसकी तारीफ करने लगी थी तो सूजन कहती है कि नहीं इतना भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं किया है। तब जोजियोन कहता है तुम्हें पता है कि इस अवार्ड की जूरी में मैं भी शामिल था। सूजन ये जानकर के हैरान होती है और सॉन्ग कहती है फिर तो आप हमारी सीनियर के काम को अच्छे से जानते ही होंगे। तभी अचानक से जोजियोन बोलता है सूजन की तरफ देख करके मुझे प्यार है। सूजन तो हैरान ही रह जाती है। जियोन सेंटेंस कंप्लीट करता है मुझे प्यार है तुम्हारे काम से। बैंक की हालत बुरी हो रही थी इसके मुंह से ये सब कुछ सुन करके। अब जोजियोन के जाने के बाद बैंक सूजन और सॉन्ग रात को नूडल्स खाने के लिए बाहर जाते हैं और सूजन तो ख्यालों में खोई हुई थी जो जोजियोन ने उससे कहा था। और बैंक को ये सब कुछ सुन करके बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही थी और वो बार बार बोले जा रहा था मुझे प्यार है तुम्हारे काम से। अचानक से तो देखो कैसे बदल गया है। वो जो जियोन की बुराई करते नहीं थक रहा था और सुजन वो तो अभी भी ख्यालों में ही खोई हुई थी। सुजन तो घर जाने के बाद भी अपनी बहन से बार बार कहे जा रही थी किसी को मेरे काम से प्यार है। तो उसकी बहन कहती है अरे काम करके पैसे भी कमा ले जो तू मेरा कर्जा चुका सके। नेक्स्ट डे रारा ने होयोंग को मिलने के लिए बुलाया था। होयोंग कहती है तुम्हें मुझसे क्या काम है, दूर होकर के बैठो, हम दोस्त नहीं हैं। तभी रारा कहती है सुना है डायरेक्टर जो जियोन आए हैं तो तुम मुझे उनसे मिलवा दो। होयोंग कहती है वो खाली नहीं बैठे हैं तुमसे मिलने के लिए, मैं तुम्हें उनसे बिल्कुल नहीं मिलवा सकती और ये मत भूलो कि हम दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सुजन वो जो जियोन के कॉम्प्लीमेंट के बाद नेक्स्ट डे उससे मिलने के लिए गई थी काम से रिलेटेड ही, लेकिन वो कुछ ज़्यादा ही घबराई हुई और शर्माई हुई थी। उसे जाकर के पूछती है क्या आपने वेबटून पढ़ा? जोजियोन बोलता है ऑफकोर्स मैंने पढ़ा। तभी सुजन कहती है तो कैसा लगा आपको? तब जोजियोन उसकी तरफ आगे बढ़ते हुए बोलता है मुझे कुछ पूछना है आपसे मिस किम सुजन। सुजन घबराते हुए कहती है हाँ पूछिए। तब वो कहता है चलो साथ में कहीं चलते हैं। सुजन कहती है क्या? तभी वो बोलता है मुझे खुली हवा में सांस लेनी है। तो वही होयोंग रारा से कह रही थी दोबारा मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश भी मत करना कि तभी वहाँ पे सूजन जो जियोन के साथ पहुँच जाती है और जो जियोन होयोंग को देखते ही कहता है नहीं दुल्हन आप यहाँ पे क्या कर रही हैं? होयोंग बातें घुमाने लगती है। तभी सूजन देख लेती है रारा भी वहाँ पे बैठी हुई है और रारा डायरेक्टर जो जियोन को देख करके पहचान जाती है और फिर अपने आप ही आकर के खुद को इंट्रोड्यूस कराने लगती है। जो जियोन समझ गया था कि कुछ तो गड़बड़ चल रही है। इधर सूजन और शेरनी की हालत खराब थी इस माहौल को संभालने में, पर रारा तो फायदा उठाती है सिचुएशन का क्योंकि जो जियोन जानना चाहता था कि एक्चुअली चल क्या रहा है, इसीलिए रारा कहती है मुझे काफ़ी अच्छे रेस्टोरेंट के बारे में ही पता है। और उसके बाद इन सभी को उठा करके नाजिया के रेस्टोरेंट में ले आई थी नाजिया भी इन सबको एक साथ आता देख करके बड़ी सरप्राइज होती है और फिर वो इनसे पूछती है, तुम सब यहाँ पे क्या कर रहे हो अचानक से, और ये हैंडसम मैन कौन है? अब सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो गई थी और सूजन और शेरनी सब कुछ संभालने की कोशिश कर रहे थे, पर जोजियन उसके दिमाग में कुछ अलग ही चल रहा था। वो कहता है, मुझे ऐसे क्यों लग रहा है मिस नाजिया, आप कुछ बिल्ली की तरह लग रही हैं और तुम तुम तो लोमड़ी की तरह लग रही हो। सुन करके तो हायोंग की सांसें ऊपर नीचे ही हो जाती हैं और सूजन भी परेशान थी कि बस तभी वहाँ पे कमी रह गई थी बैंक के आने की। वो भी गेट से एंट्री ले लेता है, जिसे देख करके जोजियन के चेहरे पे स्माइल आ जाती है और ये सब की सब घबरा गई थी। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।